Welcome to lecture five MCQ series ठीक है। तो आज हम लोग uh, फिर से नया कुछ सेट्स ऑफ क्वेश्चंस करेगा। आज हम लोग 25 क्वेश्चंस करेगा, ठीक है। थोड़ा हम कम कर दिया क्योंकि ये हम देखा है कि मेरा जो ये टीम है वो इस बार थोड़ा क्वेश्चन थोड़ा लेवल थोड़ा अप किया है, ठीक है। तो लेवल अप होने का वजह से तो अभी हम लोग थोड़ा कम सॉल्व करेगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा टाइम लेगा शायद, ठीक है। ये मेरा गेस है, टाइम लेना चाहिए ऐसा लग रहा है, ठीक है। ओके, तो हम लोग शुरू करेगा। Question number one, consider the following countries: Kazakhstan, Russia, Russia, Russian लिखा है, Russia, China, India, Belarus. Which of the following, which of the countries given above are members of Eurasian Economic Union? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, ठीक है। रिसेंटली आपको पता होगा, कहानी सुन लो तब जाके आपको ये easy लगेगा, ठीक है। रिसेंटली क्या हुआ था, रशिया जो है, रशिया जो आ, इंडिया को, इंडिया को इधर ज्वाइन करो सोच रहा था, किधर, यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन, ठीक है। मतलब क्या है, इंडिया इसका पार्ट नहीं है, ठीक है। तो फोर नहीं, तो फोर जहाँ जहाँ मैं उसको पहले काट लो, तो ये दोनों आंसर नहीं, ठीक है। अभी one two and five, one two and five common है दोनों में, ठीक है, और बच गया थ्री। थ्री अगर है तो ठीक, नहीं है तो ठीक नहीं है, ठीक है। ठीक, मतलब थ्री अगर राइट है तो बी हो जाएगा, नहीं है तो ए हो जाएगा, ठीक है। और चाइना इसका पार्ट नहीं है, याद रखो, ठीक है। चाइना भी इसका पार्ट नहीं है, इंडिया भी पार्ट नहीं है, ये दो, दो चीज़ याद रखो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है, ए जो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा इसको डिटेल में हम लोग देख लेगा थोड़ा सा, ठीक है। कौन कौन है यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन का, कौन कौन पार्ट है वो देखो। आर्मेनिया है, ठीक है, आर्मेनिया, फिर बेलारस है जो ये वाला जो, ठीक है, बेलारस, आर्मेनिया, बेलारस, फिर कजाकिस्तान, कजाकिस्तान, ठीक है, आफ्टर कजाकिस्तान किर्गिज, किर्गिज, ठीक है, फिर रशिया, ये पांच है, ठीक है। आ, इतना ऐसा क्वेश्चन थोड़ा APPCS में ऐसा क्वेश्चन आना थोड़ा मुश्किल तो है, ठीक है, क्योंकि बहुत लोग इसको नहीं जानेगा। ये क्या कहता है, जो क्वेश्चन जो सेट कर रहा है वो भी इसको शायद से इग्नोर करेगा, ठीक है।
Next question, question number 2. In the context of modern Indian history, consider the following statements with reference to Chittagong Armory Raid. बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, चिट्टागोंग आर्मरी रेड, इसके ऊपर मैं क्वेश्चन पूछता भी रहता है और आप लोग को मालूम भी होना चाहिए, ठीक है। देखो, the raid was carried out in the name of Indian Republican Army, IRA, ठीक है, आईआरए आपको हिस्ट्री में मिला होगा, ठीक है, IRA Indian Republican Army Chittagong, ये राइट है, ठीक है। ये जो रेड जो हुआ था, रेड मतलब लूटना ना, तो चिट्टागोंग का जो, आ, ये ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स लोग एक, आ, ये क्या कहता जहाँ पे आर्म्स लोग रखता ना, ठीक है, आर्म्स लोग रखता उसको क्या बोलता है, आर्मरी। तो आर्मरी में जाके क्या किया, बंदूक बंदूक रेड किया है, चोरी ना, लूटा है, समझ में आ रहा ना। तो, उम, क्यों लूटा है, क्योंकि वही बंदूक से ब्रिटिशर्स को ख़त्म करने के लिए, ठीक है। तो ये राइट है, ठीक है। The raid was carried out in the name of I R A, I R A Chittagong, ठीक है। सेकेंड क्या लिखा है, it was planned and organised by Rash Behari Bose. Rash Behari Bose इसको नहीं किया था, आपको याद होना है, ठीक है। कौन किया था, चिट्टागोंग, ये बार बार पूछता है, ठीक है, एग्जाम में, तो देख लेना कि चिट्टागोंग आर्मरी रेड कौन कराया था, सूर्य सेन, ठीक है। चिट्टागोंग कौन कराया था, सूर्य सेन, वही ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है, सिंपल, ओके। और ये, अ, रेड बहुत सक्सेसफुल भी हुआ था, ठीक है। और इसमें क्या किया था, सूर्य सेन लोग एक प्रोविजनल गवर्नमेंट भी बना दिया था, देखो इतना हिम्मत, ठीक है, प्रोविजनल रिवोल्यूशनरी गवर्नमेंट, ठीक है। आप लोग पढ़ा होगा, ठीक है, अगर आप लोग, अ, बिपिन चंद्रा पढ़ा होगा ना, बिपिन चंद्रा मॉडर्न इंडिया, मोटा वाला नहीं, मोटा वाला फिर आप लोग उतना तो मत पढ़ो, ठीक है, वो तो मुश्किल हो जाएगा आप लोग के लिए। पतला वाला जो तो है ना बिपिन चंद्रा, उसमें आप लोग को एक ये मिलेगा, एक, अ, चैप्टर मिलेगा ये रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म का ऊपर में, ठीक है, तो वो है, ओके। सो, अ, इसका बाद, अ, क्वेश्चन, तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू, टू, टू रॉन्ग है, टू रॉन्ग है, ठीक है, टू रॉन्ग है, सिर्फ वन राइट है, ठीक है, तो टू का ए हो जाएगा, ठीक है। Question number three, question number three, project monitoring group का बारे में क्वेश्चन पूछा। Which of the following, uh, consider the following statements with reference to project monitoring group. It is an institutional mechanism of Department of Promotion of Industry and Internal Trade, ये ठीक है, ठीक है। डीपीआई, इसको डीपीआईटीटी बोलता है ना, DPIIT, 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 ठीक है। तो प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप एक्चुअली ये क्या है ना, एक इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं है फिर से, ठीक है। जब भी हम कुछ चीज़ को इंस्टीट्यूशन बोलता है तो सब लोग ये एजुकेशन वाला इंस्टीट्यूशन सोचता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये अगर ना देखो क्या हुआ था ना इस बार, ये, ये मो, मोदी क्या किया, देखो मोदी गवर्नमेंट देखा कि कोई कोई जगह में ना कोई कोई प्रोजेक्ट्स है वो जो रुका हुआ है, समझ में आ रहा है ना, क्यों रुका हुआ है, बहुत सारा रीजन रीजन हो सकता है, ठीक है। तो वो प्रोजेक्ट्स रुकने का वजह से सपोज कोई इंडस्ट्री बना रहा है या तो कोई सड़क बना रहा है, ठीक है, तो वो प्रोजेक्ट जो रुका हुआ है, ठीक है, जब वो प्रोजेक्ट रुका हुआ है तो क्या हो रहा है, इन ए वे, इन ए वे इसमें जो पैसा लगा हुआ था वो क्या हो रहा है, जो पैसा लगा हुआ था, ठीक है, वो क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है ना, ठीक है। तो उसको वो करने के लिए, ठीक है, उसको मतलब रिजॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि 500 करोड़ से अगर ज़्यादा वाला कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है, 500 करोड़ रुपीस का प्रोजेक्ट है या उससे ज़्यादा वाला है, तो उसको क्या करेगा, उसको जल्दी से जल्दी ये करो, रिजॉल्व करो, ठीक है। तो इस इधर लिखा हुआ है, its main aim is to expedite resolution of issue and removal of regulatory bottleneck, ठीक है। रेगुलेट मतलब क्या, क्या होगा, जैसा ये रोड बना रहा था ना, तो बोलेगा कि यहाँ से एक वो जा रहा है, क्या जा रहा है, एक ये है, क्या बोलता है, नेशनल पार्क है सपोज, ठीक है, नेशनल पार्क से जा रहा है, रोको रोको, ठीक है। तो एनवायरमेंटलिस्ट लोग बोलेगा नहीं इसका ये नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो फिर जिसका वजह से इस, इसमें भी लॉस हो रहा है, तो थोड़ा मिला के चीज़ को करना है, ऐसा है, ठीक है, कि इसको भी ये वाइल्ड लाइफ को भी हानि मत पहुंचो, लेकिन डेवलपमेंट भी हो, दोनों एक साथ, ठीक है। तो इसलिए ये प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग ग्रुप आप लोग समझ में आ गया होगा, प्रोजेक्ट मॉनिट प्रोजेक्ट को मॉनिटर करने का ग्रुप, ठीक है। तो ये डीपीआईआईटी से हुआ है, ठीक है, department of promotion of industry and internal trade, ठीक है, सिंपल। तो आंसर क्या हो गया, बोथ, ठीक है, बोथ हो गया। Question number 4, Which of the following statements is not correct with reference to Bhakti Saint Ramanuja? Ramanuja एक भक्ति सेंट था, ठीक है। भक्ति और सूफी से बहुत क्वेश्चन आता है, ठीक है, आप लोग ये, ये दो, ये दो चीज को थोड़ा ध्यान रखना, भक्ति एंड सूफी।
तो रामानुजा एक भक्ति सेंट था, ठीक है, बहुत फेमस भक्ति सेंट है, ठीक है। तो कौन सा रॉन्ग है पूछ रहा है, ठीक है, कौन सा रॉन्ग है। He propounded the doctrine of Vasistha Advaita और क्वालिफाइड वननेस, ये राइट है, ठीक है। या तो आपको एग्जाम में ये तो क्वेश्चन तो थोड़ा टफ बना है, ठीक है, क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछेगा कि वशिष्ठ अद्वैत, वशिष्ठ अद्वैत कौन प्रोपाउंड किया था, नीचे में ऑप्शन दे देगा, ठीक है, कबीर, नानक, रामानुजा, शंकराचार्य, ऐसा, ठीक है। तो, अ, शंकराचार्य माने आदि शंकराचार्य, ठीक है, हम्म, रामानुजा आंसर, आंसर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। वशिष्ठ अद्वैत। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग देखो, आप लोग को बहुत तकलीफ होगा अगर आप, आप लोग थोड़ा ध्यान से नहीं पढ़ के, नहीं पढ़ के जस्ट ये हिस्ट्री को ऐसे ही ऊपर ऊपर से अगर पढ़ा तो आपको बहुत तकलीफ होगा, ठीक है। सुनो, अद्वैत क्या है, देखो अद्वैत, अद्वैत मतलब पहले इस, उसको जानने से पहले द्वैत सुनो, द्वैत, द्वैत, द्वैत माने टू, ठीक है, डुअल, ठीक है, डुअल जो वर्ड है ना, ये जो इंग्लिश वर्ड है ये संस्कृत से आया है, ठीक है, डुअल, डुअलिटी, द्वैत, ठीक है, द्वैत से आया। तो दो, तो हाँ ये आदमी है, ठीक है, ये आदमी है और यहाँ गॉड है, ठीक है, गॉड फॉर्मलेस है बोलता है ना, फॉर्मलेस, तो दो हुआ ना, द्वैत, ठीक है। तो अद्वैत फिलोसॉफी क्या बोलता है, अद्वैत फिलोसॉफी ये बोलता है कि ऐसा दो है ही नहीं, ठीक है, ये भी भगवान ही है, मतलब हर ही, हर चीज ही भगवान ही है, समझ में आ रहा ना। इंडियन, इंडियन फिलोसॉफी में ना, इसलिए इ-, सिर्फ इंडियन नहीं, इंडिया से ही सब गया है, इसमें जो भी, अ, जापान और च-, इ-, चाइना, इसमें जो भी गया है ना वो इंडिया से ही गया है, चलो तो इंडियन ही मान लो अभी के लिए। तो इंडियन जो फिलोसॉफी है इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लोग भगवान को बाहर बोल के नहीं देखता, ठीक है, समझ में आ रहा ना, बाहर बोल के नहीं देखते ये लोग, आदमी को ही भगवान, मतलब, ए, जैसा अद्वैत का जैसा ये है कि मतलब ये, यही भगवान है, समझ में आ रहा ना, आदमी ही भगवान है, सिर्फ ये है कि आदमी ड्यू टू इग्नोरेंस इसको ये भूल गया कि ये भगवान है, ठीक है, इसका ये भगवान ही है, लेकिन ये अभी तक कॉन्शियसली वो उसको पता नहीं चल रहा कि ये भगवान है, समझ में आ रहा ना। तो इंडियन फिलोसॉफी में ये एक बहुत बड़ा चीज़ है, ठीक है। जैसा अगर क्रिश्चियनिटी में देखने से गॉड अलग है, ह्यूमन बीइंग बिल्कुल अलग है, ठीक है। मुस्लिम में देखने से भी ऐसा ही है, गॉड बिल्कुल अलग है, ये आदमी बिल्कुल अलग है, ठीक है। ज्यूज में भी ऐसा है, ठीक है। तो आ, ये लेकिन बुद्धिज्म में, जैनिज्म में, हिंदुइज्म में, ठीक है, बाद में हिंदुइज्म में ये कुछ कुछ आया है कि भगवान भगवान ऐसा, ठीक है, उसका पीछे भी कारण है, ठीक है। आप लोग अगर हिस्ट्री थोड़ा ये पढ़ा है तो आप लोग को पता चलेगा, ठीक है। नहीं, हिस्ट्री पढ़ने से भी आप लोग को पता नहीं चलेगा, I know आप लोग कैसा पढ़ता है हमको बिल्कुल मालूम है, ठीक है। और यहाँ पे इंस्टीट्यूट लोग कैसा पढ़ाता है हमको भी बिल्कुल मालूम है, ठीक है। कंसेप्ट क्लियरिटी के ऊपर मैं थोड़ा भी ध्यान नहीं देता, ठीक है। जैसे जैसा ऐसे ही ऊपर ऊपर से पढ़ा देता है, याद करो याद करो, वशिष्ठ अद्वैत रामानुज रामानुज, ऐसा नहीं होता, ठीक है। सुनो क्या क्या बोल रहा था, हाँ, तो क्या है, आदमी ही भगवान है एंड उस उसको अभी पता चलना है, ठीक है। और उस वो कैसा पता चलेगा, बहुत सारा मार्ग है, ठीक है। गीता में जैसे चार मार्ग दिए, एक है ज्ञान मार्ग, तो जानते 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 तुम ज्ञान मार्ग से मिलेगा, ठीक है। एक है डिवोशनल मार्ग, ठीक है, भक्ति मार्ग जिसको बोलता है, जैसे ये रामानुजा भक्ति मार्ग से पहुंचा वाला आदमी है, ठीक है। पहुंचा वाला आदमी माने एनलाइटन, ठीक है, उधर में भगवान और वो एक हो गया टाइप का, ठीक है। अभी तक तो आदमी, हम लोग तो आद, आद, आदमी है, हम लोग भी भगवान है इसका इसका हिसाब से, ठीक है, लेकिन हम लोग को अभी तक पता नहीं चला, वही बात, ठीक है। ओके, फिर कर्म योग, ठीक है, कर्म मार्ग, मतलब किसी को मानने जरूरी नहीं है, ठीक है। जैसा क्रिश्चियनिटी कहाँ पे आएगा, भक्ति मार्ग में आएगा, ठीक है, भक्ति भक्ति वाला रास्ता है वो जो, ठीक है, जिसमें गॉड को मान के चलता है, ठीक है। ज्ञान मार्ग में क्या है, ये बुद्ध लोग, बुद्ध यहाँ से पहुंचा ना, मेडिटेशन, थ्रू मेडिटेशन कंटेम्पलेशन, इससे पहुंचा वाला ये ज्ञान मार्ग, ठीक है। फिर ये क्या है, भक्ति बता दिया। फिर कर्म योग, कर्म योग क्या है कि कर्म मार्ग में क्या होता है कि आप मतलब वो करो, अपना काम को इतना डीपली करो, ठीक है, इतना डीपली करो कि मतलब उसमें ही आप भगवान मिल जाओ, ऐसा टाइप का, ठीक है। इसलिए स्वामी विवेकानंद का आप ये सुना होगा कि मतलब फुटबॉल खेल खेल के भी कोई भगवान को मिल सकता है, ऐसा स्वामी विवेकानंद बोला था ना। तो वो जो इन ए वे कर्म योग का बात कर रहा है, ठीक है, कर्म योग का बात कर रहा है या कर्म मार्ग का बात कर रहा है, ठीक है। तो, आ, तो गीता में एक चीज़ बहुत अच्छा चीज़ लिखा है, उसको यहाँ पे बताना बहुत ज़रूरी हो गया। आप लोग ना जब भी कुछ, जैसा आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं ना, आप लोग रिजल्ट के बारे में मत सोचो, ठीक है। गीता में ये लिखा है कि आ, मतलब निष्कर्म, निष्काम कर्म करना है, ठीक है, निष्काम कर्म, ठीक है। निष्काम कर्म मतलब क्या है कि बिना रिजल्ट को सोचे आप बस कर्म को करो। लेकिन आप लोग का तो प्रॉब्लम है, आदमी लोगों को तो यही तो प्रॉब्लम है ना कि रिजल्ट को देखने के बाद ही हम लोग कर्म करता है, यही गलत हो गया, ठीक है। इसलिए हम लोग ये ये फ्रस्ट्रेशन ये सब होता है। अगर रिजल्ट को नहीं सोच के अगर आप कर्म करेगा ना, तो रिजल्ट नहीं मिलने से भी आपको फ्रस्ट्रेशन होने का चांस ही नहीं, ठीक है। और ऊपर से आप एक, एक टाइप का योगा भी कर रहा है, ठीक है, ये एक टाइप का योग भी है, ठीक है, योगा ये क्या बोलता है, कर्म योग, ठीक है। अब बिना रिजल्ट को सोच के आप अपना कर्म करो, आप भगवान मिल सकता है, ठीक है। फिर लास्ट है ये एनर्जी वाला पाथ, ठीक है, ये, ये तो बहुत कम लोग का होता है, तो इसको हम नहीं बताएगा, ठीक है। आप लोग ये तीनों में से किसी को एक चुनो, ठीक है। क्रिया योग बोलता है ना उसको, लास्ट वाला को क्रिया योग थोड़ा easy नहीं, ठीक है। और अच्छा, तो हम यही बता रहा था कि, अ, अद्वैत क्या, द्वैत क्या है, ड्वेलनेस, कि भगवान अलग है और आदमी अलग है, ठीक है। क्रिश्चियनिटी हो गया, ठीक है, सिर्फ क्रिश्चियनिटी हो गया और ये मुस्लिम हो गया, ऐसा नहीं है। हिंदुइज्म में भी बाद में ये भाग हो गया, ठीक है, भगवान का कंसेप्ट आना शुरू हो गया, ठीक है। पहले में हिंदुइज्म ऐसा बोल के था भी नहीं, सनातन धर्म था, ठीक है, जिसमें ये सब का कोई कंसेप्ट ही नहीं था कि भगवान होता है ऐसा, ये सब भी कंसेप्ट नहीं था, ठीक है। अच्छा, तो अद्वैत क्या है, भगवान और अद्वैत, द्वैत नहीं है, अद्वैत, द्वैत का उल्टा अद्वैत, माने वननेस है, हम सब एक भगवान ही है, ठीक है, सब हम लोग सब भगवान है, ठीक है, पत्थर में भी भगवान है। इसलिए जीसस, जीसस को ये सब बात पता था, ठीक है। जीसस बोला कि देखो अगर आप एक वुड को भी चॉप करेगा ना, आप, आप अगर एक वुड, वुड को भी चॉप करेगा तो उसमें आप हमको मिलेगा, ठीक है, ऐसा बोला था ना। तो इसका मतलब क्या है, हर जगह भगवान है, ये भी ये, अ, जीसस भी बोला, ठीक है। जीसस को पता था, लेकिन उसका फॉलोअर लोग थोड़ा भटक गया, ठीक है, भटक, भटक गया। तो इसलिए क्रिश्चियनिटी लोग जब, अ, कंडेम करता है ना कि आइडल वर्शिप, ठीक है, आइडल वर्शिप का जब, अ, क-, कंडेम करता है तो वो लोग नहीं जान के कंडेम कर रहा होता है, ठीक है, क्योंकि देखो जीसस तो खुद बोला कि हम हर जगह, तो ये पत्थर में भी तो होगा, है कि नहीं? हम हर जगह मतलब क्या है, हम पत्थर में भी है, वो पत्थर में भी है, वो पेड़ में भी है, हम हर जगह बोल रहे, तो ऐसा थोड़ी होगा कि यही पत्थर में नहीं है और बाकी सब में, ऐसा थोड़ी होगा, ठीक है। तो जब क्रिश्चियनिटी, क्रिश्चियंस अगर यहाँ कोई सुन रहा है तो ख-, आप लोग खराब नहीं पाना, ठीक है, हम, ए, जो सच है वो जो पढ़ाई का हिसाब से बता रहा है, ठीक है। आप लोग जब भी कुछ सुनता है ना उसको थोड़ा ध्यान से सुनो, ठीक है। जब कोई बोल रहा है कि जीसस ऐसा बोला कि हर जगह है हम, तो सोचो कि अगर वही आदमी फिर से ये भी बोल रहा है, अगर आपका कोई फादर बोल रहा है कि जीसस बोला कि हम हर जगह है, फिर वही फादर अगर बोलेगा कि, आ, पत्थर में कैसा भगवान होगा, तो वो खुद को कंट्राडिक्ट कर रहा है। आप खुद दिमाग लगाना है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो कोई भी, कोई भी रिलीजन को आप वो नहीं करना है, क्या नहीं करना है, कंडेम नहीं करना है, क्योंकि उसका कोई एक, अ, सिग्निफिकेंस है, ठीक है, उसका भी कुछ सिग्निफिकेंस है, वो अभी हम यहाँ पे नहीं बताएगा सोच रहा है, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है।
पत्थर में कैसा भगवान होगा, फोटो में कैसा भगवान होगा। हाँ, यू आर राइट, भगवान में, पत्थर में भगवान होगा कि नहीं होगा वो सब, वो तो एक, एक ढंग से राइट भी है, ठीक है, कि फोटो में तो भगवान नहीं होगा, ठीक है, लेकिन बात ये है ना, वो सिंबल्स है, ठीक है, वो सिंबल से बहुत कुछ होता है। जैसा, जैसा आपका जो, अ, पेरेंट्स है, ठीक है, उसका फोटो होता है ना, वो फोटो तो वो पेरेंट्स नहीं है, वी नो, ठीक है, लेकिन आप क्या वो, वो फोटो को ये, ये फाड़ के फेंकेगा या जूता चप्पल से मारेगा, ऐसा आप कर सकेगा क्या वो फोटो को? क्योंकि आपका लॉजिक तो ऐसे बोलेगा ना कि आ, ये फोटो तो वो नहीं है, लेकिन आप ये कर भी तो नहीं सकेगा ना, समझ में आ रहा है ना। ये कहीं ना कहीं उसको रिप्रेजेंट करता है, समझ रहे हैं ना। वो फोटो जो है आपका जो माँ या पिताजी का जो फोटो है वो उसको रिप्रेजेंट करता है, इसलिए हम उसके ऊपर में थूक नहीं सकता, समझ में आ रहा है ना। हालांकि वो, वो नहीं है, वो फोटो जो है वो मेरा माँ या मेरा पिताजी नहीं है, लेकिन भी तो आप उसको थूक नहीं सकता ना, क्योंकि वो उसको रिप्रेजेंट करता है। वैसे ही टाइप का है, ठीक है। आप लोग कंडेम मत करो कोई भी रिलीजन को, ठीक है, कोई भी किसी कोई भी आद-, अलग रिलीजन को कंडेम नहीं करेगा जब तक वो फुल नहीं जाना है, ठीक है, नहीं करना, गलत हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, <clears throat> तो वैसे ही टाइप का है, वैसे ही टाइप का है कि अगर वो लोग कोई शंकर का फोटो लगाया है, ठीक है, कंडेम मत करो प्लीज, क्योंकि वो उसके लिए, उसके लिए कुछ मीन करता है, ठीक है, आपके लिए नहीं करता होगा, ठीक है, तो उसके लिए कुछ मीन करता है, कंडेम नहीं करना, ठीक है। तो वशिष्ठ अद्वैत जो और, और एक लेवल आ गया हो गया। अद्वैत मतलब क्या है, वननेस, ठीक है, मतलब कोई दो नहीं, ठीक है, वी आर ऑल वन, ठीक है। वशिष्ठ अद्वैत क्या है, क्वालिफाइड वननेस, मतलब जो जो आदमी मतलब एनलाइटेंड हो गया ना, जो जो पहुंच गया, क्वालिफाइड है ना, वो लोग वननेस, वो लोग का साथ सिर्फ वननेस होता है, ठीक है, ऐसा बोला रामानुजन। जो अभी तक ये पहुंचा ही नहीं उसका साथ वननेस है बोलो मत हो बोलो, वो तो मीनिंगलेस है। इसलिए वो बोला कि जो जो एनलाइटेंड हो गया, जो जो पहुंच गया, भगवान को जान गया, वो लोग का साथ ये वननेस का होता है, ठीक है। इसको बोलते हैं वशिष्ठ अद्वैत, ठीक है। अद्वैत तो हम लोग समझ गया, वशिष्ठ अद्वैत है, ठीक है, समझ में आ रहा ना। ओके, सो, अ, बहुत गंदा कर दिया इधर में, ठीक है, इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेता। ओके, देखो अभी, अ, तो फर्स्ट वाला राइट हो गया, ठीक है। B second, he was deeply and influenced by Nayanars, ये रॉन्ग है, ठीक है, नायनर्स ये रॉन्ग है, ठीक है, ऐसा नहीं था। अ, C, he proposed intense devotion as a means to achieve salvation. Devotion से आप सेल्वेशन पा, मुक्ति पा सकते हैं, सेल्वेशन माने मुक्ति ना, या एनलाइटनमेंट भी बोल सकता है, ठीक है। तो इंटेंस डिवोशन से आप, अम, ये एनलाइटनमेंट पा सकते हैं या मुक्ति पा सकते हैं या सेल्वेशन पा सकते हैं, वो ये बोला था, क्योंकि वो खुद एक भक्ति सेंट था, ठीक है। तो इससे भी पता चलना चाहिए कि ये, ये ऑप्शन राइट नहीं होगा, क्यों, मतलब क्योंकि हम लोग इधर नॉट पूछ रहे हैं तो क्वेश्चन में, ठीक है, इसलिए ये ऑप्शन, क्योंकि ये सेंटेंस राइट है, ये ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लिखा ही है कि भक्ति सेंट है, भक्ति माने डिवोशन, ठीक है, थ्रू डिवोशन। फोर का डी, फोर का डी, फोर का डी में क्या लिखा है, ही suggested Chola, Chola Ganga Deva to build a temple for deity of Puri Jagannath. अभी सुनो, बी रॉन्ग है बोल के हम बोल ही चुका है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा ना, है कि नहीं, क्योंकि बी रॉन्ग है, ठीक है, और ये राइट है, ठीक है। ही सजेस्टेड चोला गंगा देवा, ठीक है, टू बिल्ड ए टेम्पल। तो जगन्नाथ जो आप लोग को पता है, ठीक है, पुरी में जो जगन्नाथ, उसके लिए टेम्पल के लिए सजेस्ट किया था, ठीक है। Next question number five, second schedule of constitution, second schedule of constitution contains the administrative provision pertaining to. अच्छा, सेकेंड शेड्यूल में क्या था आप लोग को हम पहले बता चुके हैं बहुत बार, क्या है, एम्यूलमेंट्स है ना, आप लोग को याद करने दिया था, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम बोल के, ठीक है, तो एम्यूलमेंट्स था ना, सैलरी था, तो किसका किसका सैलरी है याद, ये तो आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। देखो देखते हैं क्या क्या है, करो C A G, comptroller auditor general of India, ये होता है, ठीक है, ये होता है, ये, ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, क्योंकि इसको बहुत लोग भूल जाता है। इसका अंदर में किसका, ये सेकेंड शेड्यूल का अंदर में किसका किसका ये सैलरी का बात किया गया वही हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। जजेस ऑफ हाई कोर्ट भी है, ठीक है। Next member of parliaments, member of parliament सबका है क्या, सबका नहीं है, सबका नहीं होता है, आपको ये याद होना है। इलेक्शन कमिश्नर भी नहीं होता है, ठीक है, यूपीएससी का भी नहीं होता, ठीक है। अभी हम लोग एक बार, एक बार लिस्ट कर लेगा, ठीक है, तो, तो, तो आपको बहुत पता चल जाएगा। ये सेकंड शेड्यूल में किसका किसका सैलरी दिया हुआ है, देखो फर्स्ट तो प्रेसिडेंट का दिया हुआ है, ठीक है, प्रेसिडेंट का दिया हुआ है, फिर मेरा गवर्नर्स का, का दिया हुआ है, प्रेसिडेंट का दिया है और गवर्नर्स का दिया हुआ है, ठीक है। फिर स्पीकर एंड डिप्यूटी स्पीकर, क्या बोला, speaker and deputy speaker of Lok Sabha, ठीक है, लोकसभा एंड स्टेट का लेजिस्लेटिव असेंबली, इसका भी, ठीक है, स्पीकर एंड डिप्यूटी स्पीकर। फिर chairman and deputy chairman, chairman and deputy chairman of Rajya Sabha, ठीक है, राज्यसभा एंड लेजिस्लेटिव काउंसिल। arunachal में तो लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है ना, विधान परिषद जिसको बोलता है। लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब क्या है, विधानसभा, और विधान ये लेजिस्लेटिव काउंसिल माने विधान परिषद, ठीक है।
ओके, इसका होता है, ठीक है। नेक्स्ट है जज, जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता है, ठीक है, जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता है। फिर जजेस ऑफ हाई कोर्ट भी होता है, ये भी याद रखना है, ठीक है। And comptroller auditor general of India, ये लोग का ही सिर्फ होता है, ठीक है। इसका बाहर जितना भी है वो सेकेंड शेड्यूल में नहीं दिया हुआ है, ठीक है, सेकेंड शेड्यूल में नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो कितना हो गया president, one two, president one two three four, इसके लिए थ्री फोर फाइव सिक्स इसके लिए seven eight nine ten eleven twelve thirteen, ठीक है, थर्टीन लोग का होता है, याद रखना, ठीक है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सबका नहीं होता है, ठीक है, एमपी लोग का नहीं होता है, यूपीएससी लोग का नहीं होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, one, one and two. Question number six, India has signed non legally binding memorandum of understanding with convention on CMS, conservatory, uh, conservation of migratory species, ठीक है, क्योंकि अभी, uh, इस बार आप लोग को पता है कि एनवायरनमेंट से भी क्वेश्चन आएगा, तो आप लोग इसको देखना, ठीक है। Conservation of migratory species on conservation and management of which of the following, ठीक है, साइबेरियन क्रेन, देखो तो ये तो याद करने वाला चीज़ है, ठीक है। एनवायरनमेंट से ऐसा, अ, ये तो थोड़ा टफ ज़्यादा ही क्वेश्चन हो गया, ठीक है, ऐसा तो नहीं भी आ सकता है, ठीक है, लेकिन कुछ ये सब कुछ कुछ ये सब याद कर लो, ठीक है। एक्चुअली ये हम लोग का ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, ठीक है। करंट अफेयर्स का क्वेश्चन क्यों है, क्योंकि एक्चुअली ना इंडिया को, अ, रिसेंटली ये बनाया है, ठीक है, इधर का प्रेसिडेंट बनाया है तीन साल के लिए, ठीक है। तो next three years India CMS का कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज का वो प्रेसिडेंट बनेगा, ठीक है। तो इसलिए इस ये क्वेश्चन ऐसा टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो उसका अंदर में कौन-कौन सा माइग्रेटरी स्पीसीज को कंजर्व किया है वो, वो आप लोग देखना है, ठीक है। तो ये चार तो इधर में और भी है, जैसा बंगाल फ्लोरिकन ये भी है, ठीक है, इंडियन बास्टर्ड है, ठीक है, ग्रेट इंडियन बास्टर्ड सॉरी, फिर एशियन एलिफेंट भी है, ठीक है, ये सब देख लेना, ठीक है। अ, okay, next, next question, wasp 76B, wasp 76B sometimes seen in, in news is related to, related to, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। ये, आ, मेरा यूनिवर्स का क्वेश्चन है, ठीक है, यूनिवर्स वाला जो वो है उसका करंट अफेयर्स का क्वेश्चन। एक्चुअली हुआ क्या था, <clears throat> आ, जो एक, एक प्लानट मिला है, ठीक है, एक प्लानट मिला है, जो प्लानट में ना, ये प्लानट, ये एक्चुअली प्लानट का नाम है, ठीक है, वो प्लानट में क्या होता है, वो प्लानट में मतलब, मतलब उसमें ना जो जैसा ये, ये अर्थ है ना, अर्थ का इधर अराउंड में क्या है, एटमॉस्फेयर है ना, एटमॉस्फेयर, तो एटमॉस्फेयर में तो क्या बारिश होता है ना, लेकिन ये जो प्लानट है ना वास्प, ये 76b, इसमें जो बारिश होता है ना उसमें आयरन रेन होता है, समझ में आ रहा है ना, आयरन रेन, समझ रहा है, मतलब उधर में जो रेन होता है वो आयरन गिरता है उधर में, ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, it is an exoplanet having iron rain. Exoplanet मतलब सोलर सिस्टम से बाहर, एक्सो, ठीक है, उसमें प्लानेट मिला है, ठीक है। <clears throat> एक्चुअली लाइफ वाइफ ढूँढने का चक्कर में ना कौन सा और प्लानेट हो सकता है जहाँ में ह्यूमन बीइंग जैसा कोई हो सकता है, ऐसा ढूँढने का चक्कर में ये सब मिला है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया, ठीक है। आप लोगों को ये पूछ सकता है, ठीक है, ये कौन डिस्कवर किया, ठीक है, तो स्पेन का एक वो है, स्पेन, स्पेन, ठीक है, एस्ट्रोनॉमर्स ऑफ स्पेन इसको ढूंढ रहा है, वास्प 76b, ठीक है। Question number 8, a barrage is a structure that is built across a river to provide water for farm, farming, to produce electricity और to allow boats to travel more easily. In this context consider the following. सिर्फ यही बोल रहा है कि मतलब ये तो ऐसे ही बता दिया, ठीक है, बराज क्या है वो बता दिया, ठीक है, बराज तो पता है ना, जैसा एक डैम हो गया, ठीक है, एक डैम, ये पानी ज-, जा रहा है इधर डैम बना दिया, तो बैराजेस, ये बैराज है ना, ठीक है, तो बैराज कहाँ कहाँ पे क्या क्या है वो अभी हम लोग देखिएगा, ठीक है। फरक्का बैराज कहाँ पे, अच्छा इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है कि which of the, which of the given are correctly match, ये लोग तीनों में से कौन सा करेक्टली मैच था, ठीक है। तो फरक्का बैराज तो आप लोग को पता होना कि गंगा में, ठीक है, गंगा में, ये याद रखना रे क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। अच्छा, प्रकाशम बैराज, अ, यमुना में नहीं है, आपको ये याद रखना है, कहाँ पे है, कृष्णा में है, कृष्णा रिवर, ठीक है। आप लोगों को रिवर याद है ना, रिवर याद होना बहुत जरूरी है, ठीक है, बहुत जरूरी है।
ठीक है, ये इंडिया है तो, तो गंगा तो चलो यहाँ पे है, ठीक है, यमुना यहाँ पे है, ठीक है, फिर गो-, अ, महानदी यहाँ पे है, गोदावरी यहाँ से यहाँ तक जाता है, ठीक है, राइट ईस्टवर्ड, फिर कृष्णा यहाँ पे, फिर कावेरी यहाँ पे, ठीक है, मेन मेन वाला को सिर्फ हम बोल रहे हैं, ठीक है। फिर नर्मदा इस साइड उल्टा उल्टा जाता है, वेस्ट तरफ जाता है, तापी भी इस साइड जाता है, ठीक है, ये सब याद होना, ठीक है। ओके, तो कृष्णा इधर पे, प्रकाशम यहाँ पे, ठीक है, कृष्णा में। फिर गोदावरी में दो-, धवलेश्वरम है, गोदावरी में धवलेश्वरम है, राइट है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका वन एंड टू, ठीक है, क्योंकि sorry one, one, one and two नहीं होगा, वन एंड थ्री होना चाहिए, ठीक है, वन एंड थ्री, क्योंकि ये रॉन्ग है, ठीक है, one and three, one and three माने सी, ठीक है। Okay, which of the following is or are advantages of recent introduced Wi-Fi 6 router, ठीक है, वाईफाई का भी तो अपग्रेड होते जाता है ना, अपग्रेडेशन होते जाता है, ठीक है, वाईफाई। तो वाईफाई सिक्स टेक्नोलॉजी का क्या क्या है देख, देखिएगा अभी हम लोग, ठीक है। अच्छा, ऊपर में ये जो बैराज में ना, और कुछ कुछ बैराज आप लोग याद कर लेना है, ठीक है, जैसा कोटा बैराज बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ देता है, ठीक है। कोटा बैराज कौन सा इसमें, कौन सा रिवर में है पूछने से चंबल, ठीक है, आप लोगों को याद रहना है, ठीक है, चंबल। फिर कभी-कभी पूछेगा कि डाक पत्थर, डाक पत्थर, डाक पत्थर कहाँ पे है, ये यमुना में है, ठीक है, यमुना, ठीक है। फिर ये जो महानदी है, महानदी में कौन सा बैराज है पूछने से जोबरा, याद रखना, ठीक है, जोबरा, जोबरा। कुछ कुछ चीज़ याद करना होता है, ठीक है, क्या आप कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। और एक चीज़ बहुत पूछता है, असन, असन बैराज बहुत फेमस है। <coughs> तो ये रिवर असन में है, तो लेकिन असन जो बैराज है ना, उसका आप लोग को रिवर नहीं पूछेगा, क्योंकि असन खुद ही रिवर है तो बहुत easy हो जाएगा ना। तो आप लोग को पूछता है कि कौन सा ये इसमें है, माने कौन सा स्टेट में है, ठीक है। तो स्टेट में पूछने से एक्चुअली ये जो बॉर्डर में है, ठीक है, किसका किसका, मेरा उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश का, ठीक है, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड का ये बॉर्डर है, ठीक है। तो ह-, असन बैराज ये पूछता है, ठीक है, आप लोग याद रखना, ठीक है।
चलो अभी हम लोग आगे बढ़ेगा, ठीक है, वाईफाई सिक्स के बारे में, ठीक है, वाईफाई सिक्स के बारे में अभी हम लोग देखिएगा क्या क्या लिखा हुआ है। They provide higher throughput पर, पर user in dense and congested environment. देखो जितना वाईफाई अपग्रेडेशन होते जाएगा, ठीक है, अपग्रेडेशन जितना होते जाएगा ऑब्वियसली ये यूजर ज़्यादा ले सकेगा, वो तो होगा ही है ना, तो ऑब्वियसली ये तो राइट ही है, ठीक है, स्टेटमेंट वन इज राइट, ठीक है। Throughput per user in dense and congested environment, ये राइट, ठीक है। They allow more number of devices to be connected to the WiFi, ज़्यादा तो अपग्रेड हो रहा है तो ऑब्वियसली ज़्यादा नंबर ऑफ आदमी भी क्या करेगा, करेगा, ठीक है, लेगा, ठीक है, तो आंसर हो गया सी, ठीक है, सिंपल, ठीक है, क्योंकि ये, अ, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है तो आप लोग ध्यान देना, ठीक है। Question number ten, okay, question number ten बोल रहे हैं which of the following are the source of data on unemployment in India. Unemployment in India को कौन कौन सा सोर्स से पता चलता है हम लोग को? चार तो दिए, इसमें से हम लोग को ढूंढना है, ठीक है, इसमें से हम लोग को ढूंढना है। Report of census of India, देखो सेंसस ऑफ इंडिया में हम लोग का अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में पता चलता है क्या? पता चलता है, क्योंकि आप लोग देखा होगा, आप लोग का घर में भी आया होगा सेंसस पूछने के लिए, ठीक है, पूछ, पूछता है, अ, एम्प्लॉयड है कि नहीं, ये सब पूछता है कि नहीं, तो वन तो है ही, ठीक है, वन है तो यहाँ ये दोनों में वन नहीं है तो ये दोनों ही हट गया, ठीक है, ए और बी ऑप्शन खत्म, ठीक है। अभी सी और डी में देखो, आप खुद देखो, थ्री और फोर तो कॉमन है, ठीक है, तो से हमको सिर्फ टू को चेक करना है, टू अगर राइट हो गया तो डी, टू अगर रॉन्ग हो गया तो सी, ठीक है। अभी दो ऑप्शन जब भी हटा दिया, हम पहले बताया आपको, ठीक है, जब भी सिर्फ दो ऑप्शन रह जाएगा ना, दो ऑप्शन, तो उसमें आपको अटेम्प्ट करना ही है, ठीक है, अटेम्प्ट करना ही है, ठीक है। इसका पीछे कारण हम कभी दिन बताएगा, ठीक है, क्यों अटेम्प्ट करना ही है वो हम बाद में बताएगा, ठीक है। अभी चारों का चारों समझ में नहीं आ रहा है, ए बी सी डी, तो उसमें अटेम्प्ट नहीं करना, ठीक है, जितना हो सके अवॉइड करना। अच्छा, employment unemployment survey labour survey of labour bureau, इसमें तो हो गई है, इसमें डायरेक्ट ही नाम दे दिया, ठीक है। Annual reports of periodic labour force, जब भी लेबर का लेबर फोर्स सर्वे होगा तो ऑब्वियसली उसमें भी अनएम्प्लॉयमेंट का बारे में पता चलेगा ही है ना, ओके। फिर एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज डेटा से तो ऑब्वियसली हो गई है, तो आंसर क्या हो जाएगा, तो टू भी राइट हो गया, ठीक है, तो टू भी राइट हो गया तो डायरेक्टली आंसर मेरा डी हो जाता है, ठीक है। थ्री एंड फोर तो राइट हो गई है, हम लोग को पता था, ठीक है, ओके।
क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है, uh, consider the following statement with reference to Nidhi companies. पहले क्या है निधि कंपनीज क्या है, पहले थोड़ा सा समझो, ठीक है, नहीं तो इसको बहुत मुश्किल होगा। क्या होता है ना, आ, कुछ कुछ कंपनीज बनता है जिसमें, अ, सपोज बहुत सारा मेंबर्स है, ठीक है, बहुत सारा मेंबर्स है, मेंबर 1, मेंबर 2, मेंबर 3, ऐसा करके बहुत सारा मेंबर है, ठीक है। तो निधि कंपनीज लोग क्या करता है, जैसा देखो इसको पैसा जरूरी है, ये, ये आदमी को पैसा जरूरी है, ठीक है, तो ये आदमी से, ये आदमी, ये आदमी का पास पैसा ज़्यादा है, ठीक है, तो ये निधि कंपनी क्या करेगा, ये कंपनी क्या करेगा, ये ज़्यादा वाला जिसका पास अभी के लिए है पैसा उससे लेके इसको दे देगा, समझ में आ रहा है ना, इसको दे देगा और इसको कुछ पैसा चार्ज करेगा, समझ, लोन में देगा, ठीक है, इससे ले रहा है, बोरो कर रहा है इससे, ठीक है, इस, इससे बोरो कर रहा है, सपोज, अ, सपोज 10% में बोरो, अ, सपोज 5% में बोरो कर रहा है, ठीक है, और इसको दे दिया कितना परसेंट में, 7% में, ठीक है, तो 2% इसको लाभ हो गया ना, तो क-, ये कंपनी को। तो निधि कंपनी का मेन काम क्या है कि बोरोइंग एंड लेंडिंग है, ठीक है, अमोंग द मेंबर्स, ठीक है, जहां तहां से नहीं, तो ये बैंक नहीं है, ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये बैंक नहीं, बैंक लोग ऐसा नहीं करता ना, बैंक नहीं है निधि कंपनीज, ओके। तो क्वेश्चन नंबर 11 हम लोग देखिएगा, they take up deposits from and lending to its members only, yes members only को ही करता है लेंडिंग, ठीक है, एंड डिपॉजिट्स ये सब करता है, ठीक है। They are regulated by, obviously इससे पैसा लिया और इसको दे दिया, और ये निधि कंपनी इससे फिर पै-, पैसा जब ये वापस रिटर्न कर दिया, ये अपना पास ही रख दिया, इसको नहीं दिया वापस ये आदमी को, तो रॉन्ग हो जाएगा ना। तो गलत नहीं होने देने के लिए निधि कंपनी को भी क्या करता है, रेगुलेशन चाहिए होता है। और कौन रेगुलेट करेगा, ministry of corporate affairs, corporate affairs, ठीक है, कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट माने कंपनी से रिलेटेड है ना, कॉर्पोरेट अफेयर्स, ठीक है। दे आर रजिस्टर्ड अंडर, तो कंपनी है मतलब उसको कंपनीज एक्ट में रजिस्टर करना ही पड़ेगा, सिंपल सा बात है, है कि नहीं। कोई भी कंपनी होने के लिए कंपनी एक्ट करता है तो उसको रजिस्टर करना पड़ेगा, सिंपल बात है ना। तो ये 3 भी राइट हो गया, ठीक है, तो 1 2 3। <coughs> Question number 12, consider the following statement with respect to right to life. हम ये पढ़ा चुके हैं ना, राइट टू लाइफ, ठीक है, and personal liberty, right to, right to life and, uh, personal liberty guaranteed under article 21, ठीक है, आर्टिकल 21 हम पढ़ा चुका है, ठीक है, ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन।
देखो ये तो हम पहले पढ़ा लिया कि क्या it is available, fundamental rights में पढ़ाया था ना, it is available to Indian citizens only, ऐसा तो होगा ही नहीं, ठीक है। हम क्या बोला था आप लोगों को कि फॉरेन, फॉरेन आदमी अगर इंडिया में आएगा, ठीक है, तो उसको क्या मार, मार सकता है क्या? नहीं मार सकता ना ऑब्वियसली, क्योंकि उसका भी राइट टू लाइफ है। तो आर्टिकल 21 जो सिर्फ सिटीजन के लिए नहीं होता है, ठीक है। तो ये सब हम बहुत क्लियर से पढ़ा है, ठीक है, Polity lecture में, ठीक है। बहुत लोगों को लगता है कि हम उसको फ्री में दे रहा है Polity lecture, तो उसमें कोई कुछ होता नहीं होगा, ऐसा लगता है, ठीक है। बहुत गलत लग रहा है आप लोगों को, ठीक है। एक रिसेंटली वही इधर में मेरा एक दोस्त है, उसका पिताजी वही बोल रहा था कि अरे ये, ये तो फ्री में दे रहा है, इसमें तो कुछ नहीं होता होगा, ये कोचिंग इंस्टीट्यूट में जो वो हो रहा है वो जो पेड वाला वही अच्छा होगा, ऐसा फ्री वाला तो कहाँ अच्छा होगा, ऐसा बोल रहा है। अरे चाचा क्या बात कर रहा है, ठीक है, ऐसा बात मत करो। आप लोग ना क्या करो, आप लोग कोचिंग इंस्टीट्यूट का नोट्स देखो, इसके बाद मेरा जो पढ़ाया वाला को देखो, डिफरेंस देखो, डिफरेंस देखो, बहुत डिफरेंस होगा, ठीक है। आप लोग समझ में आ जाएगा कि हम क्या पढ़ा रहे हैं मेरा Polity लेक्चर्स में, ठीक है। यहाँ पे जो पढ़ाता है ना बहुत नीचे स्तर में पढ़ाता है, ठीक है, ऊपर ऊपर से ले जाता है, ये आपको प, पता नहीं होता होगा, ठीक है। आपको पता हो जाएगा एक बार मेरा लेक्चर्स देखो, ठीक है। हम फ्री में दे रहे हैं मतलब ये नहीं है, ठीक है। यहाँ arunachal में ये तो प्रॉब्लम है, प्राइस और वैल्यू का बारे में डिफरेंशिएट ही नहीं करता, ठीक है। प्राइस और वैल्यू बहुत डिफरेंस है। हाँ, प्राइस हम नहीं ले रहा है, फ्री में दे रहा है, लेकिन वैल्यू मेरा बहुत हाई है, ठीक है। आप लोग खुद देख के देखो, ठीक है। हम बहुत अच्छा चीज़ दे रहा है फ्री में, ज़्यादा बोलेगा हम बाद में पूरा बंद कर देगा, ठीक है, पूरा उसको सिर्फ प्राइवेट करके रख देगा, पब्लिक नहीं करेगा। मतलब आप लोग समझता नहीं बात को ना, वही बात है। हम मैंने मदद करना चाहता है, स्पेशली ये, ये, ये जो फाइनेंशियली जो स्ट्रांग नहीं है, ठीक है, जो कोचिंग नहीं, कोचिंग नहीं जा सकता है, वो लोग के लिए, वो लोग को मदद, मदद करना चाहता हम, ठीक है। तो आप लोग शेयर भी तो नहीं करते, आप लोग शेयर करो, ठीक है। आप लोग सिर्फ अपना पास रखते हैं, ये गलत है आपका, ठीक है। आप लोग शेयर करो, क्योंकि जो गरीब लोग हैं वो लोग को मदद करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो प्लीज़, ठीक है। तो हम ये बोल रहा है, हम ये बोल रहा है कि आर्टिकल 21 जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, इंडियन सिटीजन्स ओनली नहीं होगा, ठीक है, simple. It includes the right, includes the right to travel abroad, abroad. देखो यही uh, हम थोड़ा सा दिमाग में और एक चीज़ आ गया। मेरा एक uh, ये एक दोस्त है, वो यूपीएससी का कोचिंग करके आया उधर से, दिल्ली से। वो, वो भी मेरा ये Polity का जो lecture देख के वो बोला है, वो वहाँ पे उतना नहीं सीख पाया जो मेरा Polity lecture में सीख पाया।
समझ में आ रहा है ना? हम अपना बड़ाई नहीं कर रहा, हम बड़ाई करना नहीं चाह रहा, लेकिन ऐसा ऐसा आदमी बोलता है ना तो बताना पड़ता है रियलिटी को, ठीक है, कि ऐसा चीज़ है, ठीक है, ऐसा है, ठीक है। हम बहुत अच्छा चीज़ दे रहा है, ठीक है, आप लोग लो, ठीक है, होगा नहीं लेना चाहते तो मत लो, ठीक है, वो आपका मर्जी है, ठीक है, लेकिन हम बहुत अच्छा चीज़ दे रहे हैं, आप ये जान के रखो, ठीक है। ये Polity लेक्चर्स देखना है तो देखो, ठीक है, जिसको नहीं चाहिए तो मत देखो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, कोई ज़बरदस्ती तो नहीं है, ठीक है, आपका मर्जी। ओके, तो first is wrong, it includes the right to travel abroad, it includes the right to travel abroad, इसका बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं आपको, ठीक है। मेनका गांधी केस का बारे में आपको बताया, ठीक है, मेरा Polity लेक्चर्स में मेनका गांधी केस में क्या हुआ था, उसका ये वीज़ा छीन लिया था ना, तो सुप्रीम कोर्ट क्या बोला था, नहीं, right to travel, right to movement, ये अब्रॉड जाने का भी, ये भी तो, अ, राइट टू लाइफ का अंदर में आता है, बताया था, डिग्निटी का बारे में बताया था, ठीक है। तो ये सब आप जब कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तो आप ये सब कहाँ सॉल्व कर पाएगा, ठीक है। आप तो जस्ट याद करेगा, सोचेगा, नहीं होगा, ठीक है। कंसेप्चुअल क्वेश्चन आने से आप लोग नहीं सकेगा, सीधा बात। इसलिए हम वो कंसेप्चुअल क्लियरिटी के साथ वो ये Polity lecture लाए, ठीक है, तो उसका अच्छा से यूज़ करो, ठीक है। ये सब मत बोलो फ्री में दे रहे हैं, इसमें क्या होगा, फालतू बात मत करो प्लीज़, ठीक है। Next, third, it cannot be suspended during the national emergency, it cannot be it cannot be suspended, it cannot be suspended. अच्छा देखो एक चीज देखो, अगर आपको सिर्फ ये भी पता है ना it is available to, uh, Indian citizens only, यही अगर रॉन्ग हो गया ना तो वन जहाँ जहाँ पे रॉन्ग है उसको हटा दो, ये रॉन्ग हो गया, ये रॉन्ग हो गया, ये रॉन्ग हो गया, टू एंड थ्री तो है ही आंसर, ठीक है। एग्जाम में नहीं सकने से ऐसा टाइप का ये एलिमिनेशन मेथड से आप लोग करना है, ठीक है, जैसा भी, ठीक है, एलिमिनेट करना है, ठीक है। आप हर चीज़ जाने का जरूरी नहीं, ठीक है। ये बा-, ये बात जानो कि ये नेशनल इमरजेंसी होने से भी आपका लाइफ को ग-, गारंटी देता है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी देता है, ठीक है। Question number 13, located in heart of the Vindhya range, this wildlife sanctuary is found to be most suitable site for relocation of Asiatic lions. The sanctuary is made of thick deciduous forest. मतलब अब क्या बोला, ये विंध्या रेंज में है फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है, फिर, अ, थिक डेसिडियस फॉरेस्ट, ठीक है, फिर मीडो, ठीक है, फिर ये पढ़ लो, ठीक है, ये मतलब ट्रीज व्रीज है, कौवा है, खैर है, ऐसा क्वेश्चन तो नहीं आना चाहिए, तो बहुत मतलब बहुत ज़्यादा डिटेलिंग कर दिया, ठीक है।
एक्चुअली, uh, ये करंट अफेयर्स से थोड़ा रिलेटेड है, इसलिए क्वेश्चन ऐसा आ गया, ठीक है। असली में इसका आंसर क्या है, कुनो पालपुर, uh, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसमें क्या हुआ, इसमें क्या हुआ आपको ये याद रखना है। देखो गुजरात में ना गिर फॉरेस्ट में हम लोग का क्या है, गुजरात का गिर फॉरेस्ट में क्या है, लायंस है ना, एशियाटिक लायंस यहीं पे है ना। तो देखो अचानक ये जगह में गिर फॉरेस्ट में क्या हो जाएगा, सपोज कुछ, कुछ वो हो गया, कुछ, बैक्टीरिया आ गया, ठीक है, या कोई भी ऑर्गेनिज्म अटैक कर दिया, ठीक है, जैसे पेंडेमिक हो गया या कुछ, ठीक है, वो, वो जगह में एंडेमिक हो गया, ठीक है, तो पूरा का पूरा ये मर सकता है ना, पूरा का पूरा लायन मर सकता है ना। तो इसको क्या करो, ये लायन लोग को अलग जगह में ट्रांसफर करो, ठीक है, अलग जगह में आधा को ले जाओ, ठीक है, ताकि या मर जाने से भी ये बचा रहे, ठीक है। तो वो जो है, ठीक है, कुनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी <coughs> इसको एशियाटिक लायन का वो, वो क्या उसके लिए मतलब सुइटेबल पाया गया, ठीक है। तो यहाँ में बाद में लाएगा होगा, आप लोग देख लेना, ठीक है। तो ये विंध्या रेंज में है, ठीक है। ओके, तो इतना तक क्लियर है ना? ओके, इतना तक अगर क्लियर है तब आ, तब आगे जा रहा है, ठीक है। Okay, then question number, question number मेरा, uh, 14। Consider the following statements. Consider the following statements with reference to trade and commerce during Mughal rule in India. ठीक है, मुगल रूल इन इंडिया। तो देखो पढ़ के देखता है, an increase in import, imported, देखो हर चीज तो आप एग्जाम में भी नहीं सकिएगा ये, ये और इतना, और अगर आप कुछ नहीं सक रहा ना तो दुख मत हो, ठीक है, क्योंकि ये, ये जो इस बार जो लाया है ये क्वेश्चंस, ये बहुत वो, वो क्वेश्चंस है, क्या क्वेश्चंस है, बहुत, अ, थोड़ा लेवल हाई है, ठीक है, समझ में आ रहा ना। An increase in imported luxury items by nobles led to huge outgo of silver bullion from India. आप लोग थोड़ा सा रुको, हाँ, ये थोड़ा दरवाजा बंद करके आएगा। हम्म, हम लोग क्या बोल रहा था, an increase in imported luxury items by nobles led to huge outgo of silver bullion from India. ऐसा कुछ नहीं हुआ था, ठीक है, सिल्वर विल्वर इंडिया ये, ये मुगल वुगल से, मुगल का उधर से नहीं गया था, ठीक है, तो ये रॉन्ग हो गया।
ठीक है ना, ये रॉन्ग हो गया। अच्छा सेकेंड ये देखो, waterways and coastal trade along sea shores, sea shore जो है, ठीक है, played a key role in transportation of good, ये तो चल ही रहा था, ठीक है, ये तो मुगल, मुगल रूल में भी हो ही रहा था, ठीक है। जहांगीर का बारे में आपको पता ही होगा, ठीक है, जहांगीर, औरंगजेब, ये सब समय में भी ये कोस्टल ट्रेड स्पेशली बहुत मैंने बढ़ गया था, ठीक है। अच्छा, तो आंसर टू है, ठीक है, टू राइट है, तो आंसर इसका बी हो गया, ठीक है। Fifteenth, the British Parliament keep, keep kept an eye on operation of East India Company from the very beginning and regulated its activities through acts and charters. ये आपको पता होगा 1773 से शुरू हो गया था ना रेगुलेटिंग एक्ट्स, ठीक है, रेगुलेट करने के लिए, ठीक है, रेगुलेटेड, ठीक है। In this context famous fifth report, fifth report demanded which of the following. आप लोग अगर क्लास 12 का, अ, एनसीईआरटी पढ़ा होगा, एनसीईआरटी नया वाला, पुरा-, पुराना वाला नहीं, नया वाला भी अगर पढ़ा होगा एनसीईआरटी, आपको वहाँ पे ये फिफ्थ रिपोर्ट का जिक्र मिलेगा, ठीक है, हिस्ट्री में, ठीक है, इस, आ, ये हिस्ट्री में क्या होता है, मॉडर्न हिस्ट्री में, ठीक है, मॉडर्न इंडिया का, ठीक है। तो ये फिफ्थ रिपोर्ट क्या के लिए किया था, तो ये आपको याद होना है, ठीक है। आ, देखता है ये, आ, to end the monopoly of East India Company trade, ये यही है ना, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी का उसको, अ, ट्रेड को, मोनोपोली को हटाने के लिए ये फिफ्थ रिपोर्ट का बहाना में हटाया था ना, तो ये आपको याद रहना, ठीक है, ओके। <clears throat> हम्म, अचानक पूछ भी सकता है क्योंकि ये एनसीईआरटी में है, तो आप देखने से आपको पता चल जाएगा कि ये फिफ्थ रिपोर्ट में ना ये, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी क्या क्या खराबी की है ना इंडिया में, इंडिया में आदमी लोगों को कैसा कैसा तकलीफ पहुंचा रहा है, ठीक है, क्या क्या खराबी की है, वो सब यहाँ ये फिफ्थ रिपोर्ट में दिया हुआ है, ठीक है। इसलिए ऐसा, ऐसा रिपोर्ट सबमिट करके वो लोग ईस्ट इंडिया कंपनी का मोनोपोली को ख़त्म करना चाह रहा था, ठीक है। स्पेशली वहाँ का जो, जैसा देखो हर जगह ऐसा क्यों होता है पता नहीं। देखो ये, अ, ब्रिटे-, अ, ब्रिटेन में भी ना, ये ब्रिटेन है तो, तो ईस्ट इंड-, ईस्ट इंडिया कंपनी को तो मोनोपोली मिला था ना, ये, अ, इंडिया चाइना इधर में इस ये करने के लिए, ट्रेड करने के लिए, ठीक है। तो मोनोपोली इसका पास सिर्फ था। तो यहाँ का जो, तो ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे जो बैठा था इंग्लैंड में, ठीक है, तो वो लोग बहुत धनी हो रहा था ना, तो बाकी जो यहाँ पे बैठा हुआ है बिजनेसमैन वो लोग जेलस हो रहा था, ठीक है। ऐसा होके ई आई सी का अगेंस्ट में बहुत कुछ किया है, ठीक है। ये जेलस वेलस ये क्यों हर जगह होता है पता नहीं, ठीक है, ये नहीं होना है, ठीक है। आप लोग जितना हो सके ये सब थोड़ा अवॉइड करो, ठीक है, जेलस वेलस ये सब इसके बाद जितना भी धनी हुआ है, ठीक है, जितना भी जेलस होके भी फिर ये लोग, ये लोग भी धनी हुआ है, ये लोग भी तो मर ही गया ना, ये लोग का नाम कौन जानता है अभी, ठीक है। तो आराम से रहो और क्या, ठीक है। इतना पता नहीं इतना वो क्यों है, ठीक है, इतना प्रॉब्लम क्यों है ये दुनिया में। Question number 16, Fra Mauro. Fra Mauro often seen in news is related to. Fra Mauro क्या है बोल रहा है, देखो एक चीज, आ, ये ध्यान दो, ठीक है। <clears throat> देखो, देखो उस दिन ही हम ब-, आ, ये बताया था, ये अगर अर्थ है, ये मून है, ठीक है। मून का एक ही फेस हर समय में अर्थ का तरफ होता है ना, ये सेम फेस ही मून, अ, ये अर्थ का तरफ में मुड़ के होता है, ठीक है। तो इसको बोलता है नियर साइड, ठीक है। नियर साइड मतलब क्या है, अर्थ का नियर, ठीक है। इसको बोलता है फार साइड, ठीक है। तो फ्रा मुआरो क्या है, ये जो नियर साइड में, नियर साइड में एक, अ, लैंडिंग साइट है, जैसा कुछ, अ, जैसा इस बार इंडिया कुछ भेजा था ना, ये क्या बोलता है, अ, चंद्रयान 2 में, ठीक है। तो यहाँ पे एक लैंडिंग साइट है जिसका नाम फ्रा मुआरो, ठीक है। तो ये न्यूज़ से रिलेटेड है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, a landing site on near side of the moon. Question number 17, which of the following is और are correct with reference to Pulakeshin 2। देखो पुलकेशिन 2 चालुक्य डायनेस्टी का, ठीक है। तो आप जानते हैं तो जानते हैं, नहीं जानते तो नहीं जानते, ऐसा वाला क्वेश्चन है, ठीक है। देखो पुलकेशिन 2, पुलकेशिन 2 आपको ये पता होना है, first of all Chalukya dynasty का था, ठीक है। और ये, ये इलाका में, ये, ये मेरा गुजरात हो गया, तो ये इलाका में महाराष्ट्र, ये डेक्कन इलाका में, बहुत लार्ज पार्ट ऑफ डेक्कन इलाका में चालुक्य लोग रूल करता था, पुलकेशिन 2 रूल करता था, ठीक है। हर्षवर्धन जो है, हर्षवर्धन उसको वो डिफीट किया था, ठीक, ठीक है। पुलकेशिन जो हर्षवर्धन वर्धन को डिफीट किया था, ठीक है। एक्चुअली क्या हुआ था, हर्षवर्धन बहुत पावरफुल राजा था, ठीक है। तो वो जो एक्चुअली ये डेक्कन में अटैक किया था पुलकेशिन 2 को, लेकिन पुलकेशिन 2 का डिफेंसिव जो स्ट्रेटेजी है ना वो बहुत माना जाता है, ठीक है, जिसका वजह से वो डिफेंस कर करके हर्षवर्धन को मार दिया, ठीक है, हरा दिया, ठीक है। तो ये राइट है और ये भी राइट है, तो आंसर हो गया सी, बोथ 1 एंड 2, ठीक है। Question number 18, consider the following pairs, defence items types, ठीक है। इस साइड में डिफेंस आइटम है, इस साइड में टाइप्स, तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, आ सकता है, तो रेडी रहना, ठीक है, क्योंकि डिफेंस से इस बार क्वेश्चन आने का बहुत चांस है, क्योंकि चाइना का साथ बहुत उल्टा पुल्टा हो रहा है ना, तो याद करना, ठीक है। <clears throat> सारंग क्या है? आर्टिलरी गन है, ये राइट है, ठीक है। सारंग एक आर्टिलरी गन है, याद रखना, ठीक है। स्पाइक, स्पाइक क्या है? एक लॉन्ग रेंज मिसाइल है, ये भी राइट, ठीक है, एक लॉन्ग रेंज मिसाइल ही है स्पाइक, ठीक है। फिर एम एच सिक्सटी रोमियो, क्या बोला? M H sixty Romeo advance maritime helicopter है ये भी, ठीक है, ये भी राइट है, ठीक है। आंसर क्या हो गया? 1 2 एंड 3। एम एच सिक्सटी रोमियो क्या है? मैरीटाइम हेलीकॉप्टर है। Question number 19, recently the government has launched the national transit pass system. National transit pass system, इसके बारे में आप लोग करंट अफेयर्स में पढ़ा होगा, ठीक है, नहीं पढ़ा है तो पढ़ लेना है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। <coughs> देखो नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम क्या है, <coughs> क्या है? देखो, देखो आ, ये एक फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट वाला जगह है, ठीक है। तो आजकल आपको पता है कि फॉरेस्ट, फॉरेस्ट लोग का बहुत एक्ट आ गया, ठीक है, बहुत सारा लॉज आ गया, फॉरेस्ट लॉज, ठीक है, जिसका वजह से फॉरेस्ट से बाहर कुछ भी ले जाने से बहुत चेकिंग वेकिंग होता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या किया है, गवर्नमेंट क्या किया है, नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम निकला, ठीक है। उसमें क्या मिलेगा, एक वो सपोज उसको वो एक ये सपोज ये ट्रक है, ठीक है, ये लोग को क्या मिलेगा, एक वो मिलेगा, पास मिलेगा, ठीक है। तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, इस ये, ये फॉरेस्ट से जो भी आप लेके जाएगा ना बाहर, ठीक है, उसमें आपका ज़्यादा चेक वेक उतना नहीं होगा, ठीक है। तो आप इजीली सीमलेसली वो ये क्या होता है फॉरेस्ट प्रोड्यूस को बाहर ले सकते, ठीक है, ले जा सकते सीमलेसली, इतना झंझट नहीं होगा, समझ में आ रहा ना। तो allow seamless movement of forest produce, ये आंसर है, ठीक है, नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम का। Question number 20, which of the following committees are related to electoral reforms? ठीक है, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, तो ये आपको आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है। अगर आप पढ़ा है तो आपको, आपको easy लगेगा, ठीक है। इंद्रजीत गुप्ता कमेटी, ये ठीक है, ठीक है, इंद्रजीत गुप्ता कमेटी ये ठीक है। ये, ये एक्चुअली कुछ इलेक्शन का जो फंडिंग का रिलेटेड कुछ वो एक कमेटी बनाता है, ठीक है, तो ये याद रखना। फिर अभिजीत सेन ठीक नहीं है, ठीक है, अभिजीत सेन ठीक नहीं है और नारासिमन ठीक नहीं। अच्छा, अभिजीत सेन और नारासिमन क्या का ऊपर में था, आप लोग थोड़ा सा याद कर लो, फाइनेंस, फाइनेंशियल सेक्टर, ठीक है, फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड है ये, इलेक्टोरल रिफॉर्म से रिलेटेड नहीं। तो 2 एंड 5 हट गया, 2 और 5 कहाँ कहाँ पे उसको क्रॉस मारो, 2 एंड 5 ये दोनों में है और ये दोनों में वन और फोर कॉमन है तो थ्री बच गया। थ्री को देखो, तारकुंडे कमेटी, ये भी राइट है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, ये भी राइट है, ठीक है, तो सी हो जाएगा आंसर, ठीक है। One three and four, Indrajit Tarkunde and Dinesh Goswami, ये तीनों इलेक्टोरल रिफॉर्म से रिलेटेड है, and Abhijit Sen and Narasimhan financial sector में रिफॉर्म का के लिए है, ठीक है। तो आप पढ़ा है तो ठीक है, नहीं पढ़ा है तो आप अभी याद कर लो, ठीक है। तीन बोला है, क्या बोला है, इंद्रजीत, तरकंडे और दिनेश गोस्वामी, ठीक है, ये तीन इलेक्टोरल रिफॉर्म से रिलेटेड है। और ये नारासिमन तो भूलना ही नहीं, पूछ देता है बहुत बार, ठीक है। यहाँ तो हम लोग ये क्वेश्चन में तो क्या किया, बहुत लोग को वो कर दिया ना, क्लब कर दिया ना, बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा है, ठीक है। तो आप लोग का क्वेश्चन एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा पूछ सकता है, थोड़ा easy फॉर्म में आ सकता है, डायरेक्ट बोले कि नारासिमन कमेटी किस क्या के लिए, तो ऑप्शन में बहुत कुछ दिया होगा, तो फाइनेंशियल सेक्टर को मार के आ जाना है, ठीक है, ऐसा टाइप का, ठीक है। इंद्रजीत कमेटी को अलग से, से पूछ सकते हैं, इंद्रजीत कमेटी क्या के ऊपर में, क्योंकि इंद्रजीत कमेटी जो ये जो इलेक्शन का फंडिंग के लिए बोला था, ठीक है, बोला है कि इलेक्शन का जो फंडिंग होता है वो लोग डायरेक्ट गवर्नमेंट ही दे दो, ऐसा टाइप वाला कुछ ये कमेटी कुछ ये क्या था, ठीक है। पूरा डिटेल्स हमको भी याद नहीं है, ठीक है। Question number twenty one, okay, question number thirty one क्या बोला, ट्वेंटी वन क्या बोला, in context of cultural history of India Thevaram, देखो uh, ये आर्ट एंड कल्चर से बहुत क्वेश्चन आता है, ठीक है, APPCS में, तो आप लोग देख लेना, ठीक है। थेवरम पूछ रहा है, ठीक है, cultural history, Thevaram refers to, Thevaram refers to क्या, collection of Shiva devotional poetry. चलो इसका आंसर तो अभी ये है, अभी के लिए आप लोग ए मार्क के रखो, हम लोग थोड़ा सा, थोड़ा सा डीप में जाएगा क्योंकि इधर से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। संगम, ये संगम लिटरेचर का पार्ट है तो, और संगम लिटरेचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्वेश्चन वोश्चन में आ, आ, आ जाता है, ठीक है, तो आप लोग इसके लिए रेडी रहना, संगम लिटरेचर, ठीक है। संगम लिटरेचर में क्या क्या आता है वो थोड़ा सा देख लेगा, ठीक है, अभी हम एक एक करके देखिएगा, ठीक है। फर्स्ट आप लोग लिखो तोल का पीएम, तोल का पीएम, P P I Y A M, ठीक है, तोल का पीएम, ठीक है, ये ग्रामर किताब है, ठीक है, ग्रामर किताब। सेकेंड लिखो एट्टू टोगाई, एट्टू टोगाई, ठीक है, आठ टू एंथोलॉजीज, ठीक है, एट्टू माना एट, ठीक है। थर्ड है पट्टू पट्टू, ये तो पट्टू पट्टू तो बार बार क्वेश्चन में आते रहते, पट्टू पट्टू, ये सब संगम लिटरेचर का पार्ट है, ठीक है, संग, संगम समय का लिटरेरी वर्क्स है, ठीक है, पट्टू पट्टू। फिर शिलापदिकरम, ये, ये तो बहुत क्वेश्चन में आ चुका है, ठीक है। सिलापदिकरम, सिलापदिकरम, सिलापदिकरम और ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मणि मेकलाई, ये दोनों एक्चुअली सीक्वल है, ठीक है, ये दोनों सीक्वल है, एक, एक का कहानी का बाद नेक्स्ट कहानी, ठीक है। एक्चुअली एक का कहानी का पहले का कहानी जो ये जो है एक्चुअली मणि मेकलाई है जो ना, ओके। फिर क्या बोला है, फिर, अ, और एक याद करो, अ, पेरुन गदई, ठीक है, पेरुंगदई, ठीक है, सिंपल, ठीक है, याद करने वाला चीज़ है, अभी हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। और एक थिरुकुरल, थिरुकुरल तो तिरुवल्लुवर का है ना, तिरुवल्लुवर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थिरुकुलर, अ, कुरल तिरुवल्लुवर का पोइम्स है, ठीक है। अच्छा देखो, तो एग्जाम में पूछ देगा, ठीक है, which of the following is not Sangam literature बोल देगा, और ये, ये सब लिख देगा और एक चीज कुछ भी डाल देगा, ठीक है। या तो ऐसा पूछेगा कि which of the following is, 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 uh, belongs to Sangam literature, तो यहाँ से भी कोई, कोई भी एक तो दे देना सर, रेडी रहना, ठीक है। तोलकपियम, एट्टू तो-, तोगाई, अ, पट्टू पट्टू, अ, फिर सिलापदिकरम एंड मणिमेकलाई, फिर पेरुंगदाई, फिर तिरुकुरल, ठीक है, ये सब है। अच्छा, इसमें से ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, हाँ, सिलापदिकरम एंड मेरा ये, अ, मणिमेकलाई, ठीक है। इसलिए इसका कभी-कभी ऑथर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सिलापदिकरम का ऑथर क्या है? अदिगल इलांगो, ठीक है, I L L A N G O, Adigal Ilango, ठीक है, ये सिलापदिकरम का क्या है, ऑथर है। फिर मणिमेकलाई का कौन है? मणिमेकलाई का है सत्तानर, सत्तानर, ठीक है। इसमें एक, अ, औरत होता है, ठीक है, फिर वो औरत का कहानी है, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, कभी दिन आप लोग को टाइम मिलने से आप लोग पढ़ना है, ठीक है, बहुत मज़ा है। तो ये, ये दो ऑथर का नाम लिख लेना, ठीक है, अ, सिलापदिकरम, अ, अदिगल इलांगो एंड मणिमेकलाई सत्तानर, ठीक है, simple. Okay, question number 22, With reference to sweating in human being, consider the following statements. It helps in regulating the temperature of the body. Obviously, ये पसीना क्यों आता है आपको पता होना, ठीक है। ये सपोज आपका स्किन है, ठीक है, यहाँ से पसीना निकल रहा है, ठीक है, तो क्या होगा, जब गर्म होता है तो पसीना इसलिए निकलता है क्योंकि पसीना निकलने से क्या होगा, इवापोरेशन का वजह से ये जो <clears throat> गर्म का वजह से ये आ, पसीना जो इवापोरेट हो जाएगा ना, जब इवापोरेट हो जाएगा तो जब भी इवापोरेशन होगा ना, कहीं भी इवापोरेशन होगा उसमें कूलिंग इफेक्ट होता है, ठीक है। ये साइंस का क्वेश्चन है, जहाँ भी मेरा ये इवापोरेशन होगा कूलिंग होगा ही होगा, ये याद रखना, ठीक है। इसलिए ये कुत्ता लोग को आप देखा होगा जब गर्म लग रहा है ना, गर्म समय में, गर्म दिन में स्पेशली जीवा बाहर निकाल के रखता है, ठीक है, जीवा अपना जीवा को मुंह से बाहर निकाल के रखता है, ठीक है। वो क्यों? क्योंकि यहाँ से इवापोरेशन होगा और ठंडा होगा, मज़ा आएगा, ठीक है। फिर आप लोगों को जब इंजेक्शन मारता है, इंजेक्शन मारने से पहले ये ठंडा ठंडा क्यों महसूस होता है? क्योंकि ये स्पिरिट जो है इवापोरेट होता है, तो कहीं भी इवापोरेशन होगा आप लोग का क्या होगा, ठंडा होगा, ठीक है। तो पसीना क्यों निकलता है? To regulate the temperature of body, ठीक है, simple. It can be used as a tool for diagnosis for certain disease, ये भी राइट है, ठीक है। पसीना से भी पता चल सकता है, ठीक है, क्या क्या डिजीज है क्या क्या नहीं है, ठीक है। किसी किसी का ये, और पसीना निकालना बहुत अच्छा बात है, ठीक है, ऐसा नहीं आप लोग जो जो भी एसी में बहुत बैठता है ना, आप लोग देखो बहुत गलत काम कर रहा है, ठीक है। आप हर दिन अगर एसी में बैठता है तो बंद करो, ठीक है, नहीं तो आप लोग बीमार होगा, पक्का होगा, देखते रहो। हाँ, अगर कोई जो मेरा बात को ऐसा सोचेगा ना कि ए, ये फालतू बात है, हर, हर आदमी तो बैठता है, ठीक है, सब लोग तो बैठ रहा है एसी में, तो इसलिए तो, इसलिए तो सब बीमार भी तो हो रहा है ना, समझ में आ रहा है ना। तो ये एसी में अगर बहुत बैठ रहा है ना, देखते रहो, इंटरनल प्रॉब्लम होगा कभी ना कभी, देखते रहो, ठीक है, मत मत करो, ठीक है, नेचुरली जियो, ठीक है। हम लोग का बदन नेचुरली जब बना है तो आर्टिफिशियल चीज, आर्टिफिशियल चीज़ में क्यों इतना, पंखा में उतना कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, वो शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत ज़्यादा पंखा चला या सर्दी वर्दी हो गया, लेकिन इंटरनल प्रॉब्लम तो नहीं होगा, ठीक है, लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन एसी में जो हर दिन बेहतर है ना, उसका तो लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम होना ही है, देखते रहो, हाँ, ठीक है। तो इसलिए मत बैठो, ठीक है, और जो नहीं मानना चाहता मत मानो, ठीक है। Three, the pH value of sweat ranges from moderate acidic to neutral level, ये राइट है, ठीक है, थोड़ा सा एसिडिक होता है, ठीक है। आप ज़्यादा पानी पीता है तो थोड़ा सा न्यूट्रल तरफ होगा, और कम पानी पीता है तो आपका थोड़ा एसिडिक होगा। आप लोग ज़्यादा ज़्यादा पानी पियो, ठीक है, तब क्या होगा आपका ऑब्वियसली सिस्टम तो अच्छा ही होगा, इसका ब्रेन भी आपका क्या होगा, ये हाइड्रेटेड होगा ना। ब्रेन जब हाइड्रेटेड, हाइड्रेटेड होता है तो वो अच्छा काम करेगा ऑब्वियसली, नहीं तो अगर आप कम पानी पिएगा ना, आपका ब्रेन जो है ना श्रिंक करेगा, ठीक है, श्रिंक करेगा, श्रिंक करने का वजह से वो अच्छा काम नहीं करेगा ऑब्वियसली, श्रिंक करने से अच्छा काम कैसे करेगा, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि आप ओवर भी पानी पी दो, वो भी गलत हो जाएगा, ठीक है, ओवर भी पानी नहीं पीना है। मेरा एक दोस्त था, ठीक है, बिहारी दोस्त था, ये क्या कहता है मेरा कॉलेज में, वो, वो हर पाँच मिनट में पानी घुसाता है मुंह में, ठीक है, पानी पीते रहता पीते रहता, इसलिए उसका मैंने माथा दर्द होते रहता था। ज़्यादा पानी हो गया तो क्या हो गया, ये, ये इधर में उसका ब्रेन में पानी घुस गया, ठीक है। तो ओवर भी मत पियो, समझ में आ रहा ना, बार बार पीने ऐसा नहीं, आपको जब जब प्यास लग रहा है तब आप थोड़ा ज़्यादा से पी लो, बार बार घुसाना ऐसा डॉक्टर लोग बोलता है, लेकिन ऐसा ये आयुर्वेद इस ऐसा रिकमेंड नहीं करता, ठीक है। बार बार हर पाँच मिनट में लो, ये ऐसा रिकमेंडेड नहीं है, ठीक है। जब आपको प्यास लग रहा है मतलब क्या है, बॉडी मांग रहा है, तो बॉडी मांग रहा है तो तब थोड़ा ज़्यादा ही ज़्यादा से दे दो, बार बार कम कम लेने से अच्छा, ठीक है। अच्छा, तो ये भी राइट हो गया, तो आंसर क्या हो गया, डी, ठीक है। Question number twenty three, Motihari Amlekhganj, Motihari Amlekhganj, ये तो इंपॉर्टेंट है, हाँ? पता नहीं आईपीसीएस में पूछेगा नहीं पूछेगा, क्योंकि APPCS में जो पूछना चाहिए वो सब नहीं पूछ के कॉपी पेस्ट ज़्यादा चलता है, ठीक है। ऐसा ऐसा हम लोग देखा ही है, ठीक है, पास्ट जो ईयर्स में, ठीक है। तो ये important क्वेश्चन है लेकिन, ठीक है, पूछ सकता है। मोतिहारी अमलेखगंज ये कौन सा इंडिया और कौन सा देश का वो है क्रॉस बॉर्डर पाइपलाइन है, याद करना, नेपाल, ठीक है, Nepal. Question number twenty four, recently a major explosion in Beirut took place because of mass storage of, ये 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 आप लोग करंट अफेयर्स में पढ़ा ना, बेरूत में बहुत जोर से धमाका हुआ था और बहुत आप लोग ये व्हाट्सएप में भी बहुत ये वीडियो चला था, ठीक है, ये फटा था ना एक बेरूत में, ठीक है, तो उसमें एमोनियम नाइट्रेट था, ये हम लोग को पता है, ठीक है। एग्जाम में ये पूछ देगा कि कौन सा केमिकल था, तो एमोनियम नाइट्रेट हो जाएगा आंसर, ठीक है। और थोड़ा अगर थोड़ा और हार्ड क्वेश्चन बनाना चाहता है तो क्वेश्चन ऐसा हो जाएगा कि एमोनियम नाइट्रेट क्या है, ठीक है। तो ये याद रखना, ये एक क्रिस्टलाइन कंपाउंड है, ठीक है, एमोनियम नाइट्रेट, ठीक है। एमोनिया एमोनिया एमोनियम नाइट्रेट हमको पता नहीं है इसका ये फॉर्मूला क्या है, शायद ऐसा कुछ होगा, एमोनिया माने एन एच थ्री ना, एन एच थ्री ना, फिर नाइट्रेट एन ओ थ्री, तो ऐसे ही कुछ आसपास होगा, ठीक है, देख देख लेना, ठीक है, N H four N O three ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, देख लेना, ठीक है। तो ये कंपाउंड है, क्रिस्टलाइन कंपाउंड है, which is highly hygroscopic. Hygroscopic मतलब क्या है, जैसा हाइग्रोस्कोपिक मतलब ये होता है कि जैसे ये केमिकल अगर बहुत हाइग्रोस्कोपिक है, मतलब क्या है कि आसपास का जो मॉइस्चर है ना उसको डायरेक्ट ये तान देगा, समझ में आ रहा है ना, और ये आसपास का एरिया को ड्राई बना देगा, ठीक है। आप लोग ये देखा होगा, क्या बोलते हैं इसको, ये बैग वैग में, कोई कोई बैग वैग में आप लोग छोटा सा एक ये मिलता है, छोटा सा एक वो मिलता है, वाइट कलर का एक छोटा सा पाउच मिलता है जिसमें ये होता है, जेल होता है ना, इसको क्या जेल बोलता था हमको याद नहीं आ रहा है, ठीक है, क्या जेल बोलता था ये याद नहीं आ रहा है, ठीक है, अभी आप लोग देख लेना, ठीक है। वो, वो भी यही काम करता है, हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होता है, ठीक है, इसलिए बैग वैग में रखता है तो क्या होता है, वहाँ पे जो ये है मॉइस्चर है उसको ये अट्रैक्ट कर लेता है। अट्रैक्ट कर लेने से क्या होगा, ये ची-, ये जगह, ये बैग जो ड्राई रहेगा, और ड्राई रहेगा तो क्या होगा, बदबू नहीं आएगा, ठीक है, आपका ये फ्रेश रहेगा आपका जो ये, आ, कपड़ा उपड़ा जो भी, ठीक है। Okay, so hygroscopic in nature ये ठीक है। It is used in agriculture as a high nitrogenous fertiliser, ये भी ठीक है, ठीक है, ये दोनों ठीक है। In India, in India there is no statute, statute, statute to regulate the import and storage of ammonium nitrate, ठीक है। स्टेट्यूट क्या चीज़ है हम बता चुके हैं, ठीक है, Polity lecture में, ठीक है। स्टेट्यूट क्या है, लॉ बना था ना स्टेट्यूट से, okay. Statute to regulate import, no बोला ना, नो स्टेट, स्टेट्यूट बोला, नो रेगुलेशन है मतलब नो लॉ, तो ऐसा तो नहीं, ठीक है। इंडिया में भी पूरा दुनिया को पता है कि अमोनियम नाइट्रेट एक विस्फोटक चीज़ है, ठीक है, विस्फोटक चीज़ है तो उसका ऑब्वियसली रेगुलेशन तो होना ही पड़ेगा, तो रेगुलेशन के लिए है, ठीक है, इंडिया में भी है। तो ये ये थ्री रॉन्ग हो गया, तो थ्री रॉन्ग हो गया तो वन एंड टू आंसर हो गया, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का A answer. Okay, last question आज का, question number twenty five, the snow leopard is listed as endangered. अच्छा, एंडेंजर्ड बाय आईयूसीएन, आईयूसीएन माने international union for conservation of nature, ठीक है। तो आईयूसीएन, आईयूसीएन का ऊपर में बहुत क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो आप लोग को पता होना, ठीक है। आईयूसीएन का रेड लिस्ट होता है ना, आप लोग पढ़ा होगा, आईयूसीएन का रेड लिस्ट होता है, मतलब कौन सा जानवर <coughs> कौन सा जानवर कितना वल्नरेबल है, ठीक है, थ्रेटेंड है कि नहीं, ठीक है, ये सब, ठीक है। तो रेड लिस्ट में कि-, कि-, कितना कैटेगरी है इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे बता देगा, ठीक है, क्योंकि कुछ कुछ स्टूडेंट बोलता है कि थोड़ा सा एक्सप्लेन ज़्यादा करो, क्योंकि वो लोग नहीं पढ़ा है, नहीं पढ़ा लोग को थोड़ा सा एक्सप्लेन ज़्यादा करना पड़ रहा है, ठीक है। सुनो, जो एनिमल्स बहुत ज़्यादा मात्रा में है वर्ल्ड में, ठीक है, जिसका कोई मतलब वो तो अभी इतना जल्दी ख़त्म नहीं होगा, ऐसा वाला लोग को लीस्ट कंसर्न बोलता है, ठीक है, लीस्ट कंसर्न ग्रुप में डाला है, ठीक है। जैसा कुत्ता हो गया, डॉग, बिल्ली हो गया, जो वो है, ठीक है, जो मतलब मिला ही हुआ है, मतलब है ही, ठीक है, बहुत ज़्यादा मात्रा मात्रा में है, मतलब बहुत ज़्यादा है, ठीक है, दुनिया में, तो उसको लीस्ट कंसर्न ग्रुप में रखता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट कैटेगरी ये है कि नॉट थ्रेटेंड, अभी तक थ्रेटेंड नहीं, ठीक है, अभी तक थ्रेटेंड नहीं है, लेकिन लीस्ट कंसर्न भी नहीं है, ठीक है। जैसा जैसा आई डोंट नो, इसका आप लोग देख लो इसका क्या क्या है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है, ये ये दोनों से क्वेश्चन नहीं आता क्योंकि ये दोनों में कोई परेशानी ही नहीं है, तो इधर से क्वेश्चन क्यों पूछें, ऐसा टाइप का, ठीक है। नेक्स्ट है वल्नरेबल ग्रुप, जो वल्नरेबल है, ठीक है, ठीक है, तो वल्नरेबल से भी अगर और ज़्यादा खराब हो गया तो उसको क्या बोलेगा, एंडेंजर्ड, ठीक है। और एंडेंजर्ड से भी अगर खराब हो गया तो उसको बोलेगा क्रिटिकली एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, ठीक है, ठीक है। तो ये तीन तीन को बोलते हैं थ्रेटेंड ग्रुप, ठीक है, थ्रेटेंड है ये लोग, ठीक है, कौन कौन, vulnerable, endangered and critically endangered, ठीक है। फिर अगर क्रिटिकली एंडेंजर्ड से भी अगर खराब हो गया तो क्या बोले, एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड, मतलब एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड माने वो वाइल्ड में तो खत्म ही हो गया, माने जंगल वंगल में, वो जस्ट जू वू में है, समझ में आ रहा है ना। आप लोग ये देखा होगा, ये एक रिसेंटली एक रिसेंटली नहीं है, कुछ महीना हो गया होगा, ठीक है, आप लोग व्हाट्सएप व्हाट्सएप में भी मिला होगा, एक राइनोसोरस लास्ट बचा था, वो मर गया, ठीक है, वो अफ्रीकन कुछ एक जाति था ना ये राइनोसोरस, तो मर गया। तो वो तब तक वो क्या था, एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड वाला कैटेगरी में था, लेकिन अभी वो एक्सटिंक्ट हो गया, समझ में आ रहा ना। तो जितना इस साइड बढ़ेगा उतना वो माने खराब स्थिति में वो वो एनिमल, ठीक है, समझ में आ रहा ना। ओके, सो यहाँ पूछ रहा है, यहाँ बोल रहा है कि snow leopard is listed in endangered, ठीक है, आईयूसीएन लिस्ट में एंडेंजर्ड में है क्या, ऐसा पूछ रहा है, ठीक है। <clears throat> ये याद रखो, स्नो लियोपार्ड वल्नरेबल में है, ठीक है, तो ये आंसर रॉन्ग हो गया, ठीक है। स्नो लियोपार्ड इंपॉर्टेंट है हाँ क्वेश्चन के लिए। India's first snow leopard conservation centre is going to be established in Uttarakhand. Snow leopard ठंडा जगह में ही होगा ऑब्वियसली, ठीक है, तो टू टू राइट है, ठीक है, उत्तराखंड राइट है, तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा बी, ठीक है।
तो हम लोग यहाँ पे रुकता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग ये जो वो है ना 26 से 50 नेक्स्ट क्लास में देखिएगा, ठीक है। टिल देन आप लोग अच्छा से पढ़ो, अच्छा से बैठो, शेयर करो, ठीक है, शेयर करो। एटलीस्ट, अ, जिसका पास गरीब ना, जिस फाइनेंशियली जो वेल टू डू फैमिली से बिलोंग नहीं करता, ठीक है, वो लोग को शेयर करो। और जो रूरल एरियाज़ में जो जिसका पास एक्सेसिबल, एक्सेसिबिलिटी नहीं है, ठीक है, आ, ये सब का क्या कहता है कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का, वो लोग को शेयर करो, ठीक है। कुछ अच्छा काम भी करो, ठीक है, सिर्फ मत लो यहाँ से, यहाँ सिर्फ लेने आता है, ये गलत है, ठीक है, हम देखा है, ठीक है। आप लोग, आ, बहुत लोग देखता है लेकिन फिर डिसलाइक भी नहीं करता, एटलीस्ट डिसलाइक करो, ठीक है, ताकि हमको पता चलेगा, ठीक है, कि अच्छा चल रहा है कि ख़राब चल रहा है, हमको क्या मालूम, ठीक है, हम तो सिर्फ बताते जा रहा है। आप लोगों को ख़राब लग रहा है तो बताओ डिसलाइक करके, ठीक है, एटलीस्ट डिसलाइक करो, ठीक है, लाइक नहीं करना है तो डिसलाइक करो, ठीक है। तो we will meet in next class, we will meet soon, God bless you.